नहीं होता, मुझे डर भी लगने लगा है। वन टू थ्री, आप लोग देख सकते हैं भाई, मुझे फिर से ट्राई करके देखते हैं। वन टू थ्री, आप लोग देख सकते हैं।
हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब? मैं हूं तो राज अमिटेशन। सो गाइस, तो आज की इस वीडियो में बताने वाले हैं कि rccb mcb का connection कैसे करते हैं। काफ़ी ज़्यादा लोग क्वेश्चन आ रहे थे, तो आज इस चीज़ को हम Live Test करके दिखाने वाले हैं कि जो हमारी rccb mcb होती है और उसको कैसे लगाया जाता है। अगर हम उसको हाउस वायरिंग में लगाते हैं तो उसका क्या मतलब होता है और हाउस वायरिंग में इसको लगाना चाहिए कि नहीं लगाना चाहिए। अगर हम किसी वायर को छूते हैं, अगर हमको करंट लगता है तो हमारी rccb mcb trip करती है कि नहीं करती है, ए से जेड तक फुल जानकारी देने वाले हैं। अगर आज वीडियो आप लोग पूरी कंप्लीट देखते हैं तो आप लोगों को अच्छे से जानकारी हो जाएगी mcb का सही connection कैसे करते हैं, rccb mcb आपको लगाना चाहिए कि नहीं लगाना चाहिए। तो प्लीज़ हमारी वीडियो को एंड तक देखें। वीडियो चलिए वीडियो को लाइक करें, चैनल को Subscribe करें। चलिए गाइस, आज वीडियो शुरू करते हैं।
सो गाइस, तो आप लोग देख सकते हैं कि यहाँ पर हमारी हैवेल्स कंपनी की rccb mcb है, जो किसको हमने फ्लिपकार्ट से बाई किया। अभी आप लोग को बताएंगे कि मुझे कितने प्राइस में परचेस हुई है और इसमें क्या-क्या होता है और आपको कैसे इसे connection करना है। तो आप लोग को इसमें इस हैवेल्स की rccb mcb में आपको छः साल की वारंटी मिल जाती है, जो कि काफ़ी ज़्यादा अच्छा सिस्टम मिल जाता है। और ये आप लोग देख सकते हैं हमारा बॉक्स है और यहाँ पर ये हमारी सोलह एम्पियर की mcb है, जैसा कि आप लोग देख सकते हैं सोलह एम्पियर की rccb mcb है। और इसका यहाँ पर प्राइस आप लोग देख सकते हैं अट्ठाईस सौ छिहत्तर रुपये लिखा हुआ है, जो कि एक काफ़ी ज़्यादा हाई लिखा हुआ है। मैं अभी इसका रियल प्राइस आप लोगों को बता देता हूँ कि ये मुझे कितने प्राइस में परचेस हुई है। तो ठीक है, तो ये मुझे सिर्फ अट्ठारह सौ रुपये में परचेस हुई, इसको मैंने फ्लिपकार्ट से बाई किया है। ठीक है, तो अब चलिए इसको फटाफट से अनबॉक्सिंग कर लेते हैं और इसको खोल के देखते हैं कि हमको rccb mcb कैसी मिल जाती है और आप लोग को इसके connection कैसे करना है। इसको आज हम Live Test करके दिखाएंगे। अगर हम किसी वायर को छूते हैं तो हमको करंट लगेगा और एक mcb trip करेगी कि नहीं करेगी, इसका भी आज हम Live Test करेंगे। फुल जानकारी आपको इस वीडियो में दी जाएगी। तो चलिए फटाफट से इसको अनबॉक्सिंग कर लेते हैं। तो यहाँ से हम बॉक्स को खोलेंगे, आप लोग देख सकते हैं काफ़ी ज़्यादा अच्छे से पैक होकर हमारी mcb आती है। तो हम यहाँ से बॉक्स को खोल लेते हैं और यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि हमारी mcb रखी हुई है, जो कि हमारी सोलह एम्पियर की mcb। आपके घर पर जितना लोड हो तो आप उसी हिसाब से mcb को मंगाएं। और हमको इसमें एक कार्ड मिल जाता है और कुछ मैनुअल कार्ड भी मिल जाता है, जिसको आप पढ़कर अच्छे से समझ सकते हैं। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं ये हमारा मैनुअल कार्ड है और यहाँ पर इस mcb के बारे में सारी जानकारी दी गई है। अगर आप लोग चाहें तो इसको अच्छे से पढ़ सकते हैं और इसको समझ सकते हैं, बट इसको हमको समझने की कोई ज़रूरत नहीं है। हम सीधा आपको Live Test करके दिखाएंगे और आप लोग को हाउस वायरिंग में लगाना चाहिए कि नहीं लगाना चाहिए, सारी जानकारी आपको इस वीडियो में दी जाएगी। तो प्लीज़ वीडियो को कंप्लीट पूरी देखें। आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर हमने मैनुअल को निकाल दिया है। अब यहाँ पर हमारी mcb रखी हुई है, जो कि डबल पोल की mcb आप लोग देख सकते हैं। यहाँ पर डी पी mcb भी इसको बोलते हैं। और यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं ऑन ऑफ करने के लिए हमको दिया जाता है और ये ट्रिप भी करता है। तो यहाँ पर आप लोग हमारे हैवेल्स यहाँ पर लिखा हुआ है और एक हमको मिल जाता है प्रेस बटन, जिससे हमारी mcb trip करके देखा जाता है कि हमारी सही है कि नहीं सही है। ठीक है, तो आप लोग को दो पॉइंट ऊपर मिल जाते हैं, दो पॉइंट नीचे मिल जाते हैं। अब इसका आपको connection कैसे करना है ये चीज़ आप लोग समझ लीजिए।
जिस mcb में लिखा हो को ऊपर आपको लाइन देना है तो आप उस mcb में उसी हिसाब से connection कीजिए। जिस mcb में कुछ भी नहीं लिखा हुआ है तो आप वहाँ पर अपने हिसाब से connection कर सकते हैं, कोई भी प्रॉब्लम आपको नहीं है, ठीक है। तो हम यहाँ पर जो है नीचे देंगे लोड और ऊपर देंगे लाइन, ठीक है। नीचे वाले पॉइंट पे हम लाइन का connection करेंगे और ऊपर वाले पॉइंट में हम लोड का connection करेंगे, ठीक है। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर कुछ भी नहीं लिखा हुआ है, बट हम अपने हिसाब से connection करेंगे, कोई भी प्रॉब्लम इसमें नहीं होती है। और जिस कंपनी में लिखा हो आप उसी हिसाब से उसमें connection करें। तो जो आप लोग ये हमारी rccb mcb देख रहे हैं, ये कोई हमारी नॉर्मल mcb नहीं, नॉर्मल mcb हमारी अलग होती है और ये हमारी mcb अलग होती है। इसका कार्य दूसरा होता है और इसका कार्य दूसरा होता है, ठीक है। तो वो हमारी सिंपल mcb होती है और वो सस्ती भी होती है, और ये हमारी rccb mcb है और ये काफ़ी ज़्यादा महंगी भी होती है, ठीक है। तो चलिए इसके फटाफट से connection कर लेते हैं। तो ऊपर जो हम जोड़ेंगे अपने लाइन के वायर जोड़ेंगे और नीचे हम लोड के वायर लगाएंगे। फिर आपको डायरेक्ट चेक करके दिखाते हैं कि इसमें क्या होता है और हम वायर को छूते हैं, ये mcb ट्रिप करती है कि नहीं करती है और हमको करंट मारने से बचाती है या हमारी mcb नहीं ट्रिप करती है, सारी जानकारी आपको इस वीडियो में आपको मिल जाएगी। तो आप लोग देख सकते हैं कि हमने जेड वाले वायर को जो है लगा दिया है। अब हम न्यूटन वाले वायर को लगाएंगे और आप लोग को यहाँ पर ध्यान से समझना है कि आपको जो है न्यूटन इस साइड लगाएं या उस साइड लगाएं। आप लोग देख सकते हैं लाइन कहाँ पर लगाएं, तो यहाँ पर mcb में लिखा हुआ होता है कि आपको लाइन वाला वायर कहाँ पर लगाना और न्यूटन वाला वायर कहाँ पर लगाना। आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर एल लिखा हुआ है, जहाँ हमने जेड वाला वायर को लगाया है वहाँ पर एल लिखा हुआ है, और जहाँ पर एन लिखा हुआ है वहाँ पर हमने न्यूटन वाले वायर को लगा दिया, ठीक है। तो आपको यहाँ पर कोई भी प्रॉब्लम नहीं होती है, सभी mcb में नहीं लिखा होता है बट यहाँ पर लिखा हुआ है, तो आप लोग उसी हिसाब से लगाएं, ठीक है। आप लोग देख सकते हैं हमने पहले वाले में जेड वाले वायर को लगा दिया, वहाँ पर हमारा एल लिखा हुआ था और दूसरे वाले में हमारा एन लिखा हुआ था, तो हमने न्यूटन का वायर लगा दिया, ठीक है। अब हमको इसी प्रकार अपने जो नीचे वाले पॉइंट आप लोग को मिल जाते हैं, दो पॉइंट आप लोग देख सकते हैं, इसी प्रकार हमको connection करना है। तो हमने एक होल्डर ले लिया और उसमें बल्ब लगा दिया है और ये हमारे लोड वाले वायर हो जाएंगे। और हम जेड वाले के साथ में एक वायर एक्स्ट्रा जोड़ेंगे ताकि आप लोग live test करके दिखा सकें कि हम वायर को छू रहे हैं, हमको करंट लग रहा है कि नहीं लग रहा है, और ये हमारा mcb ट्रिप करेगी कि नहीं करेगी। आप लोग को अपने हाउस वायरिंग में लगाना चाहिए कि नहीं लगाना चाहिए और इसके क्या फ़ायदे क्या नुकसान होते हैं। तो आप लोग देख सकते हैं कि हमने जेड वाले वायर को लगा दिया है। अब हम इसको भी अच्छे से फुल टाइट कर देंगे, ज़रा से भी आपको ढीला नहीं छोड़ना है और फुल टाइट कर देना है। तो आप लोग देख सकते हैं कि हमने जेड वाले वायर को लगा दिया है। अब हम इसी प्रकार अपने जो है ब्लैक वाले वायर को भी लगा देते हैं फटाफट से। फिर आपको इसमें लाइन चालू करके दिखाते हैं और देखते हैं हमारा कैसे वर्क करता है। तो आप लोग देख सकते हैं हमने ब्लैक वाले वायर को भी लगा दिया है। अब हम इसको भी अच्छे से फुल टाइट कर देंगे। आप कहीं पर भी कोई भी वायर टाइट किए आपको अच्छे से फुल टाइट करना है ताकि हमारा कोई भी वायर निकले ना। तो आप लोग देख सकते हैं हमारे इसके connection फटाफट से कर दिए हैं। हमने नीचे लोड का वायर लगाए हैं और ऊपर हमने लाइन का वायर लगा दिया है और एक वायर हमने जेड वाला एक्स्ट्रा निकाल लिया ताकि आप लोग को हम छूकर और live test करके दिखा सकें कि हमारी mcb ट्रिप कर रही है कि नहीं कर रही, ठीक है। तो अब चलिए अपने वायर को अपने बोर्ड में लगाते हैं और इसमें लाइन चालू करते हैं। उसके बाद देखते हैं कि हमारा कैसे ये वर्क करता है या वर्क नहीं करता है। तो आप लोग देख सकते हैं हमारी इसमें लाइन आ चुकी है। अब चलिए अपने mcb को उठाते हैं और लाइन चालू करते हैं। तो आप लोग देख सकते हैं हमारी लाइन एकदम अच्छे से चालू हो चुकी है।
जो आप लोग mcb के बगल में एक छोटा सा बटन देख रहे हैं, ये हमारा बटन है। अगर आप लोग इसको प्रेस करते हैं तो हमारी mcb नीचे गिर जाती है। इस बटन का यही मतलब होता है, अगर इसको हम प्रेस करते हैं और अगर हमारी mcb ट्रिप कर जाती है, गिर जाती है, तो इसका मतलब हमारी mcb सही है। अगर आपके घर में लगी हुई है तो आपको महीने में इसको एक बार चेक कर लेना है ताकि आपको पता चल सके कि हमारी mcb खराब तो नहीं हुई है या हमारी बेकार तो नहीं हुई, ठीक है। इसीलिए ये बटन को दिया जाता है, ठीक है। चलिए और देखते हैं कि ये हमारी किस किस कंडीशन में mcb नीचे गिर जाती है। तो हम एक वायर को लगाएंगे ऊपर वाले में और एक वायर को नीचे वाले में लगाएंगे और देखेंगे कि हमारा बल्ब जलेगा या mcb ट्रिप होगी। तो आप लोग देख सकते हैं हम जैसे इसको लगा रहे हैं और तैसे हमारी mcb ट्रिप हो जा रही है। इसका मतलब ये अगर हम एक लाइन ऊपर से जोड़ेंगे, अगर एक लाइन नीचे से जोड़ेंगे तो हमारी mcb ट्रिप कर जाएगी। जैसा कि आप लोग देख सकते हैं कि जैसे हम वायर को लगा रहे हैं तैसे mcb में ट्रिप कर जा रही है, ठीक है। आप चलिए इस साइड से लग, लगा लेते हैं, हम इस साइड से लाइन लेंगे और ऊपर से न्यूट्रल, तो आप लोग देखते हैं फिर भी ट्रिप कर जा रही है। मतलब कि अगर हम ऊपर और नीचे से एक वायर को लेंगे तभी हमारी mcb ट्रिप कर जाएगी, ठीक है। तो अब आप लोग देख सकते हैं हमारे हाथ में एक न्यूट्रल का वायर है, इसको चलिए लाइन में लगाते हैं और देखते हैं कि हमारी mcb ट्रिप करती कि नहीं करती है। तो यहाँ पर हम जैसे इसको लगा रहे हैं तैसे mcb हमारी ट्रिप हो रही है। इसका मतलब कि ये हमारा अच्छे से वर्क कर रहा है। इससे हमको ये भी पता चल सकता है कि अगर हमारे घर पर कोई शॉर्ट सर्किट होता है तो ये हमारी तुरंत mcb ट्रिप हो जाएगी और हमारे घर का नुकसान नहीं होगा, ठीक है। तो आप लोग देख सकते हैं बिल्कुल आसानी से हमारी mcb ट्रिप हो रही और इसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं है और अच्छे से वर्क कर रही है। अब चलिए हम अर्थिंग का वायर ले लेते हैं। ये हमारे ग्राउंड का वायर है, इसको हमने ज़मीन में एक सरिया गाड़ दिया है और उसी का वायर है। आप लोग देखते हैं इसको भी लगाते हैं तो ऐसे हमारी mcb ट्रिप हो रही है, इसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। बिल्कुल आसानी से ट्रिप हो रही है। अभी हम आपको अपने हाथ से इसको छूकर दिखाएंगे और फिर देखते हैं कि ट्रिप होता है कि नहीं होता। आप लोग देखते हैं बिल्कुल आसानी से ट्रिप हो रही है, इसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। जैसे हम अर्थिंग का वायर लगाते हैं तैसे mcb में ट्रिप हो रही है, ठीक है। जैसे अभी हम फिर से आपको छूकर दिखाएं, आप लोग देख सकते हैं बिल्कुल आसानी से ट्रिप हो रही, एक सेकंड भी नहीं लगता, तुरंत ट्रिप हो जाती है। तो अब चलिए इसको अपने हाथ से छूकर देखते हैं और देखते हैं कि ट्रिप होता है कि नहीं होता है। मुझे डर भी लगने लगा है। वन टू थ्री, आप लोग देख सकते हैं भाई मुझे थोड़ा सा करंट लगा और तुरंत ही mcb ट्रिप हो गई। चलिए फिर से ट्राई करके देखते हैं। वन टू थ्री, आप लोग देख सकते हैं भाई मुझे थोड़ा सा बस थोड़ा सा झुंझुनाहट हुआ, बस तुरंत हमारी mcb गिर गई, बट थोड़ा सा करंट लगता है। वन टू थ्री, आप लोग देखते हैं तुरंत mcb में ट्रिप कर रही, जरा सा भी देरी नहीं कर रही। अगर आपको कहीं पर भी जैसे करंट लगेगा वो तुरंत हमारी mcb गिर जाएगी। आप लोग जी मुझे थोड़ा सा बस झुंझुनाहट हो रहा है और थोड़ा सा करंट लगता है तुरंत गिर जाती है। आप लोग देखते हैं वन टू थ्री, आप लोग तुरंत mcb में ट्रिप कर रही और ये बहुत ही अच्छे से वर्क करती है, इसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। और आप लोग इसे अपने हाउस वायरिंग में लगा सकते हैं ताकि आपको जरा सा भी खतरा ना हो। बस एक सेकंड का थोड़ा सा करंट लगता है तुरंत mcb में ट्रिप हो जा रही है। आप लोग देख सकते हैं जैसे वायर को छूते तैसे mcb ट्रिप होती है। वन टू थ्री, आप लोग देखिए तुरंत mcb ट्रिप हो गई कि नहीं होगी। ये बहुत ही अच्छी mcb है, अगर आप लोग चाहें तो इसे हाउस वायरिंग में लगा सकते हैं और ये काफ़ी ज़्यादा अच्छी होती है और आपको कोई भी खतरा नहीं लगेगा। अगर आप किसी कोई बच्चा वायर को छू लेता है या कोई भी वायर को छू लेता है, अगर वो चप्पल पहने या कुछ भी नहीं पहने हैं तभी भी mcb में ट्रिप कर जाएगी, कोई प्रॉब्लम नहीं है। और अगर आपके घर में अर्थिंग वायरिंग नहीं है तो, तो ये आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और आप सभी लोग इसे अपने घर में ज़रूर लगाएं ताकि आप लोग की सुरक्षा जरूर हो सके। और अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को Subscribe करें। बहुत बहुत धन्यवाद, जय हिंद।